हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारा Steno for all YouTube channel है। यहाँ बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध कराई जा रही है। आप हमारी website W W Steno for all dot com पर भी जाकर अपनी गलतियों का सुधार कर सकते हैं। सभी 80 शब्द प्रति मिनट की गति के लिए तैयार हो जाएगा। इसको हमने संपादकीय से लिया हुआ है। रेडी। कुछ दिन पूर्व मुंबई में कराची स्वीट मार्ट नामक दुकान के मालिक को एक शिव सैनिक ने दुकान का नाम बदलने के लिए धमकाया। उसका कहना था कि पाकिस्तान भारत के विरुद्ध आतंकवादी गतिविधियां चलाता है, इसलिए नाम बदलना चाहिए। उस दुकान के मालिक ने भी संघर्ष टालने की मंशा से नाम बदलने की बात स्वीकार करते हुए कराची शब्द को ढक दिया। यह समाचार पढ़कर उस शिव सैनिक की क्षुद्र मनोदशा, इतिहास बोध का अभाव और सत्ता से उपजी हेकड़ी देखकर दया आई। उसे भारत के इतिहास का थोड़ा भी बोध होता तो किस परिस्थिति में कराची का अपना सारा कारोबार छोड़कर उस दुकानदार के पूर्वज भारत में आने को बाध्य हुए, इसका स्मरण होता। हिंदू समाज की और उस समय के भारत के नेतृत्व की कमजोरी या मजबूरी के कारण उन्हें अपने ही देश में निर्वासित होकर आना पड़ा। अन्य किसी भी गलत मार्ग का अवलंबन न करते हुए अपनी मेहनत से धीरे-धीरे तिनका तिनका जुटाकर उन्होंने यहाँ अपना कारोबार खड़ा किया और देश की समृद्धि में अपना योगदान दिया। सिंध या पंजाब से आए ऐसे अनेक लोगों ने कष्ट सहते हुए पूरे देश के भंडार समृद्ध किए हैं। उन्होंने अनेक शैक्षणिक और व्यावसायिक संस्थान प्रतिष्ठान खड़े किए हैं, जिनका लाभ समाज के सभी वर्ग ले रहे हैं।
जिस स्थान से हम आए उस स्थान का स्मरण करना या रहना नई पीढ़ी का दायित्व बनता है, ताकि आगे योग्य समय एवं सार्थक सामर्थ्य आने पर फिर से वहाँ वापस जा सकें। भारत में 14 अगस्त के दिन अखंड भारत स्मृति दिवस मनाया जाता है। इस दिन लोगों को भारत विभाजन की भारी कहानी बताई जाती है और फिर विभाजन की दर्द भरी कहानी बताई जाती है और फिर से भारत अखंड बनाने के संकल्प को दोहराया जाता है। शायद यह बात वह शिव सैनिक नहीं जानता हो। योगी अरविंद ने भारत विभाजन के समय ही कहा था कि यह विभाजन कृत्रिम है और कृत्रिम बातें स्थायी नहीं रहती हैं। एक न एक दिन भारत फिर से अखंड होगा। हम कराची से आए हैं या हमें मजबूरी से आना पड़ा और हम फिर वापस कराची जाएंगे, ऐसा संकल्प रखना कोई गुनाह नहीं है। आने वाली पीढ़ियों को भी यह संकल्प याद रहे, इसलिए कराची नाम रखना गलत बात नहीं। अखंड भारत की बात सुनते ही कुछ लोगों की भ्रुकुटियाँ तन जाती हैं। यह राजकीय विस्तारवाद की बात नहीं है, उन्हें इसे समझना होगा। अंग्रेजों के एक छत्र शासन में आने से पहले संपूर्ण भारत में एक राजा का राज्य नहीं था, फिर भी भारत एक था। वास्तव में भारत एक भूभाग स्मृति स्मृतिक इकाई है। यह सदियों से रहा है। हम सबको जोड़ने वाले जीवन की आध्यात्म।